कोई कारण नहीं है कि कोई पुलीस का कोई अधिकारी ये दावा करें कि अभी एफायर हम दर्ज नहीं कर सकते क्योंकि हमें प्रात्मिक तौर पर पहले जांच करनी पड़ेगी नहीं रेव के केस पे यौन उत्पिडन का कोई सवाल उठता है और उप लगता है तो एफायर पहले दर्ज होगी बाद में जो जांच कैसे करें ना करें पुलीस का काम है लेकिन पहले एफायर दर्ज होनी चाहिए ये प्रात्मिक सवाल है 21 तारी को खिलाडियों ने दुबारा दर शिष्की लेकिन देश खिलाडियों के साथ अरतिस मुकर्मा का जिकर किया है आपने प्रजबूसर सवर्ण पर अरतिस मुकर्में दर्ज है कितने आप उनके एलेक्शन एफिडेवेट को देख लीजिए कई मुकर्में उन पर 10 हो चुके हैं टाडा के गुंडा के तमाम लेकिन अपरात के उन पर आरोब लग चुके हैं कई केसे में वह बरी भी हो गए तो मैंने जैसा कानूनी दाव पर चुब अच्छी तरह जानते हैं लेकिन जनता के अदालत में यह भी जनता सोचे के बार-बार जब इतने मुकदमें एक आदमी पर दर्ज हो रहे हैं क्या क लेकिन नहीं किसे में बार-बार जानी चाहिए खिलाड़ के लिए कितने मुस्क्रिण लग रहा है या यह लड़ाई-जाणा कुछ मुश्किल नहीं के लिए के लिए जो ओलिम्पिक्स में कॉमन वेल्ट में इसी एड में इंटनेशनल लेवल पे देश के लिए पधक जीच सकते हैं उनके लिए क्या मुश्किल है तो उनका भी अधिकार बनता है कि विरोध करें उस विरोध के साथ देश की चर्वावनक देए आइकन नहीं है चाती के बीए या एक चेत्र के इपोई सीमा नहीं खेलाणी हो इसलिए अगर मेला ओटमिनन का इतना संगी अरूमन रहा है तो हम रूरु था क्या हूं कि यहां दो सर्की ओंजा कुछू